TV 9 के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं pratimamishra। इस महीने UNSC की स्थायी सदस्यता में किसको मिली है अध्यक्षता? रशिया को। और इससे सबसे ज्यादा आग बबूला कौन है? अगर आपका गेस यूक्रेन है तो आपने बिल्कुल ठीक सोचा है। यूक्रेन इतना आग बबूला है कि उसने कहा है कि अप्रैल फूल डे पर इससे बड़ा मजाक नहीं हो सकता। और इसी पर खास चर्चा के लिए मेरे साथ एसपी सिन्हा सर मौजूद हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं और अपनी बेबाक राय हमेशा हमारे तमाम प्रोग्राम्स में आपके सामने रखते हैं। सर, सबसे पहला रिएक्शन आपका इस पर, जो जैसा कि हम जानते हैं रूस परमानेंट मेंबर है और अल्फाबेटिकल ऑर्डर में हर महीने अध्यक्षता चेंज होती है, तो ये तो होना ही था, लेकिन यूक्रेन का ये कहना कि अप्रैल फूल्स डे पर इससे भद्दा मजाक नहीं हो सकता।
मेरा ख्याल है मिस्टर ज़ेलेंस्की का ये वक्तव्य अनवांटेड है, अनकॉल्ड फॉर है, ये उपयुक्त नहीं है, ये रूस का अपमान हो रहा है, पहली बात। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ, ये जो प्रेसिडेंसी रूस के पास आई है उसके लीगल माने क्या हैं, मोरल ग्राउंड, मोरालिटी के दृष्टिकोण से कैसे देखने की ज़रूरत है, और रूस को क्या एक्स्ट्रा पावर्स मिलेगा यदि जब वो प्रेसिडेंट फर्स्ट अप्रैल से बने हैं तो। ये तीन बिंदुओं पर मैं टिप्पणी करूंगा। पहला, लीगल एंगल। लीगली जितने सदस्य होते हैं बाय रोटेशन उनको एक एक महीने का प्रेसिडेंसी का मौका मिलता है, तो इसमें कोई नई बात तो नहीं है। और ये तो प्रोसेस सेट रहता है कि किस महीने कौन बनेगा। अब मिस्टर ज़ेलेंस्की के मर्जी से तो डेट डिसाइड नहीं करेगा यूनाइटेड नेशंस कि कब रशिया को प्रेसिडेंट बनना है, तो लीगल दृष्टिकोण से इसमें कोई किंतु परंतु करने की जरूरत नहीं है। अब आते हैं मोरालिटी पे कि क्या जब रूस अभी यूक्रेन वॉर में बिजी है, उसमें मेन प्लेयर है, तो क्या ऐसे देश को यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल क्या की सदस्यता का चेयरमैनशिप दिया जाए? तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये प्रेसिडेंट के रूप में उसके पास क्या-क्या रूस के पास आ, पावर्स आ सक, आ, आता है और किस तरह से वो इन्फ्लुएंस कर सकता है। पहली बात, रूस UNSC का जब प्रेसिडेंट बनता है तो वो UNSC का फेस है। फेस होने के नाते मीडिया ब्रीफिंग हो, कौन किस सब्जेक्ट को कंसीडर किया जा सकता है, किस पर डिस्कशन हो सकता है, क्या फाइनल ड्राफ्ट बनेगा, क्या अप्रूव होगा, ये सब पावर्स तो उसके पास है। तो एक, एक प्रभावशाली रोल अदा कर सकता है। और उसके बाद यूनाइटेड नेशंस के, क्योंकि UNSC का वो चेयरमैन है, यूनाइटेड नेशंस के जितने भी संस्था हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसको उसकी बात सुनेंगे, क्योंकि UNSC सबसे पावरफुल संस्था है, तो पावर तो उसके पास आता है। अब सवाल पैदा होता है क्या मिस्टर पुतिन इसका दुरुपयोग करेंगे? तो मुझे नहीं लगता है कि वो दो फ्रंट अपने लिए खोलेंगे।
सर, लेकिन मुझे लगता है ज़ेलेंस्की ने जिस तरीके से, इस तरफ आइएगा सर, ज़ेलेंस्की ने जिस तरीके से ये बड़ा बयान दिया है जिसको आप अनकॉल्ड फॉर कह रहे हैं और बहुत सारे लोग इस पर अग्री भी करेंगे, लेकिन उनका ये बयान शायद इसके मद्देनजर भी देखा जा रहा है कि महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब रूस और यूक्रेन के बीच जंग की शुरुआत हुई थी उस वक्त भी अध्यक्षता रूस के पास ही थी और इतना बड़ा कदम रूस की तरफ से उठा लिया गया। जब जहां तक कि UNSC के काम की बात है तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और सुरक्षा को मेंटेन करना, बहाल करना, ये उसके सबसे बड़े कामों में से एक माना जाता है। तो ऐसे में ये सवाल उठा रहा है यूक्रेन।
देखिए, यूक्रेन लड़ाई का कॉज कौन है? Cause and effect theory analyse कीजिए। मैनेजमेंट में कॉज एंड इफेक्ट थियरी बताया जाता है। कारण कौन है? कारण तो जेलेंस्की है। आप अमेरिका के चक्कर में आके आप ये संदेश देना शुरू किए कि आप नाटो ज्वाइन कर रहे हो, तो नाटो ज्वाइन करोगे। 27 मई उन्नीस सौ सत्तानवे की संधि क्या थी? वो संधि में अमेरिका सिग्नेटरी है, रूस सिग्नेटरी है और ये अपना यूक्रेन भी उसमें शामिल है। तो संधि क्या थी? संधि थी कि 27 मई उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद जो नाटो के ट्रुप्स का डिप्लॉयमेंट है वो ईस्टवर्ड नहीं होगा। हुआ तो आपने संधि को तो ऐसी धज्जी उड़ा दी। तो जब इस तरह का विश्वासघात आप करेंगे और रूस देखता है कि खतरा मेरे द्वार पे आ रहा है, तो स्वाभाविक है वो अपने आप को सुरक्षित करेगा। आपने सोवियत यूनियन के टुकड़े टुकड़े किए, वो तो पहले उंगली जला चुका है, फिर आप रूस को तबाह करने की कोशिश कर रहे हो, तो बार बार कांट की हाड़ी तो चढ़ेगी नहीं। तो वो तो रूस अपना हित देखेगा। तो उसने कहा कि इसके पहले कि तुम नाटो ज्वाइन करो, हम तो पर चढ़ाई कर देते हैं।
और अब मोल्डोवा के जरिए भी प्रेशर बनाया जा रहा है कि Moldova could be the another country, could be the next country to join NATO. तो ये आप लगातार रूस को भड़का ही तो रहे हैं, क्योंकि यूक्रेन नेटो में ना जाए इसी को लेकर तो लगातार पुतिन प्रेशर बना भी रहे हैं।
एकदम। मैं अमेरिका से प्रश्न पूछना पूछना चाहता हूं, यदि मिस्टर पुतिन अमेरिका के नॉर्थन साइड में आके अपना ट्रुप्स डिप्लॉयमेंट करें तो कैसा लगे? ये अमेरिका को उत्तर देना पड़ेगा। आप किसी के लिए खतरा पैदा नहीं कर सकते और तब सोचो कि वो चुपचाप बैठेगा। और स्पेशली मिस्टर पुतिन जो केजीबी के चीफ रह चुके हैं, वो तो राष्ट्रीय जानते हैं, वो चुप बैठने वाले नहीं हैं। तो मेरा ख्याल है जब हम UNSC की शांति की बात करते हैं कि UNSC का रोल है शांति कायम करना, और क्या ये सुटेबल है कि जो देश अटैक किया है वो शांति मेंटेन करे।
आपको यहाँ पर ज़ेलेंस्की जिद्दी बच्चे की तरह भी नजर आते हैं क्या कि तमाम जो उनकी मांगे हैं वो नेटो कंट्रीज भी पूरी कर रही हैं, अमेरिका तो पूरी कर ही रहा है, और हम देख रहे हैं यूरोप किस तरीके से बढ़ चढ़ कर सहयोग कर रहा है, जहाँ तक फाइनेंशियल एड की बात हो, हथियारों की सप्लाई की बात हो। यहाँ पर उनका ये कहना है कि UNSC को भंग कर देना चाहिए, ये इस तरीके की बात इनका कहना। उस पर अमेरिका ने भी कहा कि हम कुछ नहीं कर सकते इस बारे में, जानते हैं कि रशिया ने क्या किया, बावजूद उसके चूंकि वो परमानेंट मेंबर है, इसमें हमारे हाथ खड़े कर दिए हमने, हम कुछ नहीं कर सकते।
देखिए, मिस्टर जेलेंस्की के वक्तव्य को मैं जब बहुत एनालाइज करता हूँ डीपली, तो मुझे लगता है वो मन का संतुलन खो बैठे हैं, पहली बात। दूसरी बात मैं देखता हूँ कि लगता है कि धृतराष्ट्र की आत्मा कहीं ना कहीं उनके शरीर में घुस गई है, उनको दिखाई नहीं पड़ता, वो अंधे हो चुके हैं। वो अपना राष्ट्र का हित नहीं देखते हो, आप अमेरिका के इशारे पे नाचे हो, आपने तो पूरे यूक्रेन को बर्बाद कर दिया। यूक्रेन मिनरल्स के मामले में विश्व में बहुत रिच ज्योग्राफिकल रीजन था। यूक्रेन यूरोप का जो मेन ग्रेन सप्लायर था, खाने की जो जितनी सामग्री थी, आपने तो सब खत्म कर दिया। आपका ब्लैक सी से अप्रोच घट गया है, खत्म हो गया है। तो देश को मिला क्या? 40 से 50 लाख लोग यूक्रेन छोड़ के भाग गए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बुरी तरह से बर्बाद हो गया। आप समझिए कि युद्ध जब शांति यदि हो भी जाती है एक डेढ़ साल के अंदर, उसके बाद इसको फिर से पूर्ण निर्माण करने में कितना पैसा लगेगा, कितना समय लगेगा, इंडस्ट्री बैठाना है, लोग कुछ अनएम्प्लॉयमेंट कितना हो गया है, तो ये तो बर्बादी, पूरी बर्बादी। अब मिला क्या?
तो यानी यार सर, सर ये यहाँ पर आप कहीं ना कहीं ये भी कह रहे हैं कि जिस तरीके से हमने देखा कि रशिया ने भी हाल ही में अपनी नई फॉरेन पॉलिसी को अडॉप्ट किया, जिसमें उसने अमेरिका और चीन को अपना सबसे अच्छा दोस्त बताया और आ, इंडिया और चीन को, माफ़ कीजिएगा, और अमेरिका को दुश्मन नंबर वन बताया। तो कुल मिलाकर अमेरिका इस बात को भी जानता है कि रशिया को रोकना उसके लिए इस वक्त सबसे महत्वपूर्ण है। इसीलिए वर्ल्ड वॉर के बाद जब कोल्ड वॉर वाला दौर भी हम लोगों ने देखा, जिस दौरान कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद हमने देखा कि फिफ्टी परसेंट विस्तार नेटो का कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद किया गया। यानी कहीं ना कहीं इस बात को वो जानते थे कि पुतिन इज़ अ थ्रेट या Russia is a threat.
Russia एकदम अमेरिका के लिए हमेशा थ्रेट रहा है, और इसीलिए सीआईए ने गोर्बाचोव को कैसे तोड़ लिया गया, और रूस के टुकड़े टुकड़े होने में गोर्बाचोव बहुत ज़्यादा जिम्मेदार हैं। तो गोर्बाचोव को तोड़ने वाला कौन एजेंसी था? सीआईए। तो सवाल ये पैदा होता है कि रूस मिस्टर पुतिन बैटल रीडिंग जान करना बहुत अच्छी तरह जानते हैं। वो जानते हैं कि ये बार बार अटैक रूस पे आता रहेगा, तो जितना आप सब डिफेंसिव मोड में रहिएगा उतना अगला ऑफेंसिव मोड में रहेगा। आपने बॉक्सिंग रिंग में देखा होगा, आप बॉक्सिंग रिंग ऑफेंसिव मोड में है तो अगला डिफेंड करता है, और यदि डिफेंसिव मोड में तो अगला आपको मारता है, नॉक करता है। तो पुतिन ने डिसाइड कर लिया कि अब हम डिफेंसिव मोड नहीं, अब हम ऑफेंसिव मोड में आएंगे, और इसीलिए उसने सठम साठम समाज जैसे को तैसा उसी लैंग्वेज में जवाब दे रहा है कि हम राष्ट्र हित के लिए, हमको मेरी कुछ हानि होती है, फाइनेंशियल लॉस होता है, इकोनॉमिक सैंक्शन आते हैं, हम सब।
और हम वो देख भी रहे हैं सर, जितने इकोनॉमिक सैंक्शंस रशिया पर लगा दिए गए, बावजूद उसके रशिया इज़ स्टैंडिंग टॉल।
तब रशिया को फर्क ज़्यादा कुछ थोड़ा मोड़ा पड़ा है, बट उसने अल्टरनेट मेथड्स ढूंढ लिया है। अब हिंदुस्तान के साथ भी ट्रेड करने के लिए उसने चाइना के साथ वो उसने अपना, हमने तेल खरीदा तो हम तो रूस के साथ एकदम सही दोस्त की तरह खड़े, कोई प्रेशर नहीं।
कोई प्रेशर इंडिया पर नहीं कर पाया।
ये हमारी फॉरेन पॉलिसी की बहुत बड़ी उपलब्धि है मौजूदा हालत में। तो मेरा ख्याल है कि ये प्रश्न प्रश्न जो ज़ेलेंस्की उठाते हैं कि UNSC का रोल है शांति मेंटेन करना, क्या रूस ये रोल अदा कर पाएगा? तो मेरा ख्याल है रूस बेहतर कर पाएगा। रूस यदि इन्फ्लुएंस कर देता है कि दोनों नेगोशिएटिंग टेबल पे आओ as a president, as a president of UNSC, not as president of Russia, वो बोलता है कि दोनों नेगोशिएटिंग टेबल टेबल पे आओ, एक कमेटी का गठन करता है तो आना पड़ेगा। नहीं आएगा ज़ेलेंस्की तो कष्ट में आएगा।
तो यानी सर कुल मिलाकर यहाँ पर हम ये समझ पाए हैं आपसे चर्चा के बाद भी कि इस युद्ध की शुरुआत ही ना होती अगर पुतिन की वो शर्त मान ली गई होती जो जिद ज़ेलेंस्की लगातार पकड़े हुए थे कि उन्हें नेटो में जाना है, उन्हें नेटो में जाना है, और इस तरीके के हालात यूक्रेन के नहीं होते जैसे हम तबाही की तस्वीरें लगातार देख रहे हैं। ऐसे ही और अपडेट्स के लिए लगातार tv9 को आप फॉलो करते रहें।